स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल NOTEBOOK में स्वागत है। तो आज मैं आपको क्लास इलेवेंथ एशियंट इंडिया की जो बुक है उसका chapter fifth the stone age the early man करवाऊंगी। तो ये पूरी बुक की सीरीज़ रहेगी, तो आपको प्लेलिस्ट भी मिल जाएगी इसकी, और साथ साथ अपने नोट्स भी आप रेडी करते जाइएगा, ठीक है। तो शुरू करते हैं। तो इस चैप्टर को शुरू करने से पहले आपको पता होना चाहिए कि जो ह्यूमंस का ओरिजिन है वो कहाँ से हुआ और कौन-कौन सी वो स्टेजेस थी, ठीक है। तो फर्स्ट जो थी वो थी हमारे पास ऑस्ट्रेलोपिथिकस। क्या थी? ऑस्ट्रेलोपिथिकस। उसके बाद आए Homo habilis, Homo erectus, Homo heidelbergensis, Homo neanderthalensis, Homo sapiens. और होमो सैपियंस के बाद आए थे हमारे पास प्लिस्टोसीन। प्लिस्टोसीन के बाद आए थे हमारे पास होलोसीन, ठीक है। तो ये आपको ये नेम्स भी याद रखने हैं कि ह्यूमंस का ओरिजिन कैसे हुआ था। नेक्स्ट शुरू करते हैं चैप्टर को। तो तीन तरह के पीरियड होते हैं, पैलियोलिथिक पीरियड, मेसोलिथिक पीरियड और न्यूलिथिक पीरियड। पैलियोलिथिक, पैलियो का मतलब ओल्ड, लिथिक का मतलब स्टोन्स, यानी कि जो पुराने स्टोन्स हैं उनका पीरियड, ठीक है। तो, अ, मतलब स्टेप बाय स्टेप हम ये करेंगे, पैलियोलिथिक, मेसोलिथिक और न्यूलिथिक। तो इस वीडियो में हम पैलियोलिथिक पीरियड के बारे में पढ़ेंगे। तो पैलियोलिथिक पीरियड में जो मैन थे, यानी कि, अ, वो क्या थे, हंटर्स थे, शिकार करते थे और फूड गैदरर्स थे, यानी कि जो शिकार करते थे उनको गैदर करते थे, इकट्ठा करते थे, मतलब फ्रूट्स वगैरह हो गए, अ, ठीक है, इस, इस टाइप के। तो शुरू करते हैं। The earth is over four thousand millions years old. यहाँ पे ये वर्ड को काट लेना, ठीक है। The earth is over four thousand millions years old, यानी कि जो हमारी पृथ्वी है वो चार हज़ार मिलियन साल पुरानी है। जो इसका एवोल्यूशन था, मतलब इसकी क्रस्ट, यानी कि जो ऊपर वाली भूमि है पृथ्वी की, वो फोर स्टेजेस में थी। यानी कि अब फोर स्टेजेस का मतलब यानी कि ये आइस एज की बात कर रहे हैं। यहाँ पे जो आइस एज थी वो फोर टाइप्स में थी। पहली क्या थी? कैरोजेनियन। सेकंड कौन सी थी? एंडियन सहारन। थर्ड कौन सी थी? कैरो। और फोर्थ थी क्वाटरनरी। तो यहाँ पे जो फोर्थ स्टेज की बात करी गई है क्वाटरनरी की, ठीक है। क्वाटरनरी में मतलब डिवाइड होता है प्लिस्टोसीन और होलोसीन, प्लिस्टोसीन और होलोसीन। यहाँ पे अभी जो प्रेजेंट चल रहा है वो होलोसीन है। क्या है? होलोसीन की यहाँ पे बात हो रही है।
ठीक है। Next the former lasted between, अब यहाँ पे देखो टाइमलाइन दी हुई है। अब जो बच्चे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं वो इस इन टाइमलाइंस पे एक बार ध्यान मत देना, क्योंकि जो आप एन सी आर टीज पढ़ोगे, उसके बाद सिक्स क्लास की एन सी आर टी आपने पढ़ी होगी, एशियंट इंडिया की थी वो भी, इलेवेंथ क्लास की आप एन सी आर टी पढ़ोगे, इसके बाद स्टैंडर्ड बुक्स भी पढ़ोगे। अब तीनों जब बुक्स को आप पढ़ोगे तो आप एक मतलब क्लब करके, तीनों बुक्स को क्लब करके फिर टाइमलाइन आप डिसाइड करना कि कौन सी टाइमलाइन एग्जैक्ट है, क्योंकि कई बुक्स में अप्रॉक्सीमेटली दिया होता है और जो बच्चे प्लस वन में हैं वो तो ये करेंगे ही करेंगे। ओके, तो यहाँ पे बात हो रही है कि यहाँ पे ये वाली लाइन देखिए, man is said to have appeared on the earth in the early Pleistocene, यानी कि प्लिस्टोसीन से पहले भी मैन को देखा गया था। तो तब ओक्स, एलिफेंट, हॉर्स भी ओरिजिनेट हुए थे, लेकिन जो अफ्रीका में सबसे पहले मैन कहाँ दिखा गया था, अफ्रीका में दिखा गया था, थ्री मिलियंस ईयर्स बैक अगर हम जाते हैं, ठीक है। और जो मैन है यहाँ पे देखो लिखा हुआ है अफ्रीका में यहाँ पे देखा गया था। ओके, नेक्स्ट चलते हैं। The fossils of the early man have not been found in India. अब यहाँ देखो कितनी इंपॉर्टेंट लाइन है ये कि इंडिया में अर्ली मैन की कोई फॉसिल्स फाउंड हुई ही नहीं थी, ठीक है। तो इससे हमें क्या पता लगता है कि इंडिया में अभी मैन नहीं आए थे, सबसे पहले अफ्रीका में आए थे, ठीक है। A hint of earliest human presence is indicated by stone tools. यहाँ पे जो ह्यूमन की प्रेजेंस देखी गई है इंडिया में, वो सिर्फ स्टोन टूल्स को देख के ही हमें पता लग रहा था कि हाँ यहाँ पे भी पहले मैन रहते थे। लेकिन हमें एक फर्दर रिसर्च भी चाहिए थी कि हम और मतलब रिसर्च करें, हमें पता लगे कि मैन यहाँ पे कैसे आए। तो हमें एक नेचुरल टूल्स, आर्टिफैक्ट्स यहाँ पे लिखा हुआ है, देखो वर्ड ये रहा आर्टिफैक्ट्स। आर्टिफैक्ट्स का मतलब होता है नेचुरल टूल्स। तो हमें नेचुरल टूल्स मिले कहाँ पे, महाराष्ट्र में एक जगह है, प्लेस है बुरी, ठीक है। तो वहाँ पे हमें मैन की अपीयरेंस देखने को मिली थी। तो हमें एक फर्दर रिसर्च की, तो फर्दर रिसर्च से हमें क्या पता लगा कि अफ्रीका में सबसे पहले मैन की प्रेजेंस देखी गई, उसके बाद लिथिक टेक्नोलॉजी और बढ़ी और बढ़ी और बढ़ी, तो हमें इंडिया में भी उनकी प्रेजेंस देखने को मिली, ठीक है। नेक्स्ट आगे चलते हैं। The early man in India use tools of stone रफली ड्रेस्ड बाय क्रूड चिपिंग। यहाँ पे देखो अब जो इंडिया में प्रेजेंस मिली है मैन की, तो वो क्या करते थे, रफली, यानी कि स्टोन की जो शेप थी वो रफली टाइप की थी, लाइक दिस। यहाँ पे देखो लाइक ऐसे ऐसे जो स्टोन्स होते हैं रफली टाइप के, वो स्टोन्स का यूज़ करते थे। किस लिए यूज़ करते थे, हंटिंग के लिए और हम कह सकते हैं कटिंग के लिए या अदर पर्पसेस के लिए वो यूज़ करते थे। चॉप्ड पेबल्स को यूज़ किया जाता था। यहाँ पे लिखा होगा the chipped stone tools and chopped pebbles were used for hunting, cutting and other purposes. ठीक है, अब एक बात और हमें यहाँ देखने को मिली कि इंडिया में उनकी प्रेजेंस तो दिखी, लेकिन कौन-कौन सी जगह को छोड़कर, एलुवियल प्लेन्स। अब एलुवियल प्लेन्स कहाँ कहाँ हैं? इंडस, गंगा, यमुना रिवर के पास को छोड़कर हमें उनकी प्रेजेंस देखने को मिली थी। यहाँ पे ना ही हमारे पास टूल्स की बात हो रही है इस जगह पे, ना ही उनकी प्रेजेंस की बात हो रही है। और इस पीरियड में किस पीरियड की बात हो रही है? ये पैलियोलिथिक पीरियड की। तो इस पीरियड में जो मैन थे वो मैनेज करते थे फूड को गैदर करने के लिए, हंटिंग करते थे, मतलब उनका यही काम था। उनको ना ज़्यादा नॉलेज थी कि कल्टीवेशन कैसे करनी है, हाउस को कैसे बिल्ड करना है। तो ये फेस कहाँ तक चला था? Continuously till nine thousand B C. B C का मतलब बिफोर क्रिस्ट, क्रिस्ट के जन्म से पहले की बात हो रही है ये। नेक्स्ट चलते हैं, यहाँ पे देखो अब Palaeolithic tools which could be as old as 100,000 BC have been found in Chota Nagpur Plateau. अब छोटा नागपुर प्लेट्यू के पास भी हमें पैलियोलिथिक टूल्स मिले हैं। ये टूल्स जो हैं वो बिलोंग करते हैं ट्वेंटी थाउजेंड बी सी से लेके टेन थाउजेंड बी सी तक, जो हमें कर्नूल डिस्ट्रिक्ट में आंध्र प्रदेश में है वहाँ दिखने को मिले। और बोन, मतलब जो एनिमल्स की बोन है उनके रिमेन्स मिले हैं। उसके बाद बेलन वैली जो है मिर्ज़ापुर डिस्ट्रिक्ट में उत्तर प्रदेश में, वहाँ हमें देखने को मिली। वहाँ पे ये भी दिखता है कि गोट, शीप, कैटल भी थे, ठीक है। और ये भी हमें पैलियोलिथिक फेस में हमें ये भी दिखा कि हंटिंग और फूड गैदरिंग, ये दो वर्ड्स बहुत इंपॉर्टेंट है पैलियोलिथिक फेस में कि मैन क्या करते थे, हंटिंग करते थे और फूड गैदरर्स थे, टूल्स का यूज़ कर रहे थे, ठीक है। अब देखो यहाँ पे एक बात और आपने ध्यान रखनी है कि ये जो पैलियोलिथिक पीरियड था यहाँ पे अभी आइस एज है, आइस एज के अंडर ही ये अपनी डेवलपमेंट कर रहे हैं अभी ह्यूमंस, ठीक है। यहाँ पे जैसे Purana speak of people who lived on roots and fruits, some of these people have been living in the old way in the hills and caves till modern times. यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि जो पुराण्स हैं वो भी बताते हैं, उनमें भी लिखा हुआ है कि लोग थे वो रूट्स पे फ्रूट्स पे रहते थे, ठीक है। वो भी ओल्ड वे था, हिल्स में कैसे रहते हैं, केव्स में कैसे रहते हैं, मतलब पुराने ज़माने से लेके अब तक ये सब उनमें लिखा हुआ है। नेक्स्ट चलते हैं, द ओल्ड स्टोन एज और the Palaeolithic culture of India developed in Pleistocene period of the ice age. अब देखो वही बात जो मैंने आपको पहले भी बताई थी कि प्लिस्टोसीन पीरियड यानी कि आइस एज, ठीक है, यानी कि पैलियोलिथिक कल्चर डेवलप हो रहा है, कहाँ पे डेवलप हो रहा है? आइस एज में, प्लिस्टोसीन पीरियड में, ठीक है। और ये स्टोन टूल्स अफ्रीका में फाउंड हुए थे। In India the first human occupation ऑक्यूपेशन क्या था? हंटिंग और फ़ूड फ़ूड गैदरिंग, ठीक है। मिडल और आगे हम फेसेस भी पढ़ेंगे पैलियोलिथिक पीरियड की, कि मिडल और हम कह सकते हैं मिडल पैलियोलिथिक पीरियड और तीन तरह की फेसेस हैं, वो आगे हम पढ़ेंगे अगली वीडियो में, मैं आपको पढ़ाऊँगी अपर पैलियोलिथिक, मिडल पैलियोलिथिक के बारे में, ठीक है। तो ये सब हम पढ़ेंगे। तो नेक्स्ट आगे चलते हैं। यहाँ पे अब देखो कि ये कह रहे हैं कि अब आइस एज चल रही थी, यानी कि बर्फ़, माउंटेन्स में इतनी बर्फ़, जो रिवर्स थी वो भी जम गई थी, उसमें भी बर्फ़ ही बर्फ़, ग्लेशियर्स ही ग्लेशियर्स इतने सारे हो गए थे। तो इस एज, इस टाइम पीरियड में जो हाई एल्टीट्यूड्स थे और उनके पैरीफेरीज, पैरीफेरीज यानी कि उनकी आउटर एजेस जो थी, ट्रॉपिकल रीजन्स थे, मतलब माउंटेन्स को छोड़ के जो ट्रॉपिकल रीजन्स थे उनमें आइस से मतलब वो ढक गया था, ठीक है। और दूसरी जगह देखे कि रेनफॉल बहुत हो रही थी। तो पैलियोलिथिक पीरियड में हमें क्या पता लगा कि एक तो आइस एज थी, हंटर्स थे, फूड गैदरर्स थे, रफली स्टोन यूज़ कर रहे थे वो, ठीक है, रेनफॉल भी हो रही थी, ऊपर से आइस एज भी थी। तो ये थी कॉन्सेप्ट आपका पैलियोलिथिक पीरियड का। तो नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे कि इसके फेसेस क्या-क्या थे। पैलियोलिथिक पीरियड के तीन तरह के फेसेस थे, लोअर, मिडल और अपर पैलियोलिथिक पीरियड। तो ये हम अगली वीडियो में पढ़ेंगे। तो यहाँ तक मुझे आ, पता है आपको समझ आ गई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और जो बच्चे मेरे इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you.